कि अलो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत था आपका हमारे यूटूब चैनल पर डवी डवी से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे यूटूब चैनल एसेस लाइब टीवी इंडिया को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें वीडियो को लाश्ट तक देखें बिना स्क्रिप किये डवी डवी ने बीर महान और सौरफ गुर्जर के बहुत बड़े मैच का किया ऐलान भारतिय सुपरिश्टार ने एन एक्सटी में अपने सफर की सुरुआत की थी लेकिन फिर वो अलग हो गये थे अब जाकर दोनों ही सुपरिश्टारों को एक बार फिर मिलकर टैग टीम मैच लड़ने का मौका मिलेगा 26 जनवरी 2021 के बाद यह पहला मौका होगा जब WWE TV पर बीर महान और सौरफ गुरजर एक साथ टीम बनाकर लड़ते हुए दिखाई देंगे इस बीच जो जरूर लाइब इवेंट में लड़ रहे हैं लेकिन आखिरकार NXT के एपिसोड में फैंस को उनका मैंच देखने का मौका मिलेगा जी आ दोस्तों NXT में बीर महान और सौरफ गुरजर के साथ सुरुवात की थी और उनकी टीम का नाम इंट सेर था उन्होंने कुछ दमागेदार मैट लड़े लेकिन फिर उन्हें किसी कारण से अलग किया गया बीर महान ने में रोष्टर में चले गए बही गुरजर NXT का ही हिस्सा बने रहे दोनोंने सिंगल स्टार के रूप में अच्छा काम किया ट्रिपल एच के क्रियेटिव हैट बनने के बाद बीर महान रोष्ट से दूर हो गए और लगबग एक महीने पहले उन्होंने NXT में कदम रखा बो सागा को एक बार फिर अपने साथ जोना चाहते थे और उनका री यूनियन हुआ उन्होंने क्रीड ब्रदर्स पर हमला करके इस बार मैच में जनकारी दे दी थी अब WWE ने उनके इन रिंग रिटर्न को लेकर अपडेट दिया है जी आ दोस्तों दोनों ही इस्टार बहुत लंबे समय बाद एक साथ रिंग में नजर आ रहे हैं किसके के इक मैच में देखने ग्यांप देखने को मिलने वाला है जिए Psalm even दिनों के बाद दोनों का पहला मखाबला साथ में नहीं हुआ है कि उनका सामना किसके खिलाब होने वाला है क्रीड बिर्दर्स के साथ सांगा और वीर का मुकावला देखने को मिल सकता है भारती सुपरिस्टार को एक बार फिर साथ देखना बहुत ही जवरजस्त चीज है इन सेर एक बार फिर से टेग टीम टेलिवीजिन में डॉमिनेशन दिखा सकते हैं दोनों ही बड़े साथ के सुपरिस्टार है और ऐसे में उन्हें रिंग में देखना सही मायने में बहुत ही सांदार साबित होगा बीर और सागा को अगर सही मायने में बड़ा पुश मिला तो वो कुछ महीनों में सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें